जब सरकार या कोर्ट की नज़र में कोई व्यक्ति किसी तरह की अव्यवस्था फैला सकता है या कोई और अराजक स्थिति पैदा कर सकता है तो ऐसी स्थिति में सरकार उस व्यक्ति को house arrest कर सकती है। इसके अलावा जब किसी व्यक्ति के खिलाफ कोर्ट में कार्रवाई अंडर ट्रायल होती है और उस व्यक्ति को जेल ना भेजकर उसके घर में ही नज़रबंद रखा जाता है तो ऐसी स्थिति को house arrest या नज़रबंदी कहा जाता है। किसी अभियुक्त को गिरफ्तार करने के लिए कोर्ट अरेस्ट वारंट यानी गिरफ्तारी का आदेश जारी करता है। अरेस्ट वारंट के तहत संपत्ति की तलाशी ली जा सकती है और उसे जब्त भी किया जा सकता है। अपराध की प्रकृति के आधार पर अरेस्ट वारंट की प्रकृति भी निर्भर करती है। संज्ञेय अपराध की स्थिति में पुलिस अभियुक्त को बिना अरेस्ट वारंट के गिरफ्तार कर सकती है। सर्च वारंट। सर्च वारंट वह कानूनी अधिकार है जिसके तहत पुलिस या फिर जांच एजेंसी को घर, मकान, बिल्डिंग या फिर व्यक्ति की तलाशी के आदेश दिए जाते हैं। पुलिस इसके लिए मजिस्ट्रेट या फिर जिला कोर्ट से इजाज़त मांगती है। house arrest या नज़रबंदी। जब तक कोर्ट यह तय नहीं कर पाती है कि कोई व्यक्ति किसी अपराध के लिए दोषी है या नहीं तो उसे जेल नहीं भेजती है और उस स्थिति में आरोपी व्यक्ति को खुला घूमने से रोकने के लिए कोर्ट house arrest या नज़रबंदी का आदेश दे देती है। इसका मतलब सिर्फ इतना होता है कि गिरफ्तार किया गया व्यक्ति अपने घर से बाहर नहीं निकल पाए। हालांकि भारतीय कानून में हाउस अरेस्ट शब्द का जिक्र नहीं है, अर्थात house arrest की स्थिति में व्यक्ति को थाने या फिर जेल नहीं ले जाया जाता है, बल्कि उसके घर में ही बंद रखा जाता है। house arrest के दौरान गिरफ्तार व्यक्ति किस व्यक्ति से बात करे और किससे नहीं, इस पर पाबंदी लगाई जा सकती है। आरोपी व्यक्ति को सिर्फ घर के लोगों और अपने वकील से बातचीत करने की इजाज़त दी जा सकती है। यह सोचना बिल्कुल गलत है कि घर में नज़रबंद व्यक्ति हमेशा घर में जेल की तरह कैद रहता है, बल्कि सच यह है कि यदि आरोप बहुत संगीन नहीं है तो आरोपी को उसके सामान्य काम जैसे स्कूल, डॉक्टर से मिलना, किसी से मिलना, सामुदायिक सेवा और अदालतों द्वारा तय किए गए अन्य काम करने की अनुमति होती है। हालांकि इस दौरान सुरक्षाकर्मी आरोपी के साथ रहेंगे और उसे एक इलेक्ट्रॉनिक ट्रैकिंग डिवाइस पहनना होगा। house arrest कानूनी प्रक्रिया पूरी होने के पहले की दशा है, अर्थात इस दशा में व्यक्ति को बिना जेल भेजे जेल जैसी स्थितियों में रखने की कोशिश होती है।
सामान्यतः आरोपी व्यक्ति को बाहर यात्रा करने की छूट नहीं होती है, हालांकि किन्हीं विशेष दशाओं में अनुमति दी जा सकती है। आमतौर पर घर में नज़रबंद व्यक्ति को किसी भी इलेक्ट्रॉनिक उपकरण के इस्तेमाल की अनुमति नहीं होती है, लेकिन यदि इस्तेमाल करने की छूट मिलती है तो उसका इस्तेमाल संबंधित अधिकारियों की निगरानी में ही होता है। हाउस अरेस्ट की दशा में आरोपी व्यक्ति के क्या अधिकार होते हैं? हाउस अरेस्ट की दशा में सभी व्यक्ति को, चाहे वयस्क नागरिक हो या अवयस्क, सभी को कुछ अधिकार दिए जाते हैं। हाउस अरेस्ट की अवस्था में यदि किसी व्यक्ति से कोई इन्वेस्टिगेशन करनी होती है तो उसका वकील उसके साथ बैठ सकता है। यदि कोई आरोपी वकील को हायर नहीं कर सकता है तो उसे वकील अदालत की तरफ से दिया जाता है। आरोपी इस पूछताछ के दौरान जो कुछ भी बोलता है उसका इस्तेमाल आरोपी के खिलाफ अदालत में सबूत के तौर पर किया जा सकता है।